Welcome back everyone, welcome to civil services study. Next test पर आ जाइए, प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस और करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर। और इस टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर जो भी नया टेस्ट आएगा वहाँ तक पहुँच सकते हैं। ये टेस्ट सीरीज़ UPPSC PCS के लिए चल रही है। तो पहला प्रश्न यहाँ पर दो स्टेटमेंट वाला है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड जो है एक संवैधानिक निकाय है और इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पचासी में की गई थी। कौन सा सही है इसमें? इंपॉर्टेंट प्रश्न हमेशा इंपॉर्टेंट रहेगा, कभी किसी भी एग्जाम में बन सकता है। नाबार्ड क्या एक सांविधिक निकाय है? ठीक है, है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुई थी, ये गलत है। इसकी स्थापना हुई थी 1982 में, उन्नीस सौ बयासी में। हमेशा याद रखिएगा इस चीज़ को। तो गलत है दूसरा वाला, केवल पहला वाला ही सही है। तो राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड एक सांविधिक निकाय है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में राष्ट्रीय कृषि तथा ग्रामीण विकास बैंक अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी के तहत की गई थी। नाबार्ड एक विकास बैंक है जो प्राथमिक तौर पर देश के ग्रामीण क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करता है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों आरआरबी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकें वित्तीय संस्थान हैं जो कृषि और अन्य ग्रामीण क्षेत्रों के लिए पर्याप्त ऋण सुनिश्चित करते हैं। इसकी स्थापना, इनकी स्थापना वर्ष 1975 में 26 सितंबर 1975 को प्रख्यापित अध्यादेश और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के प्रावधानों के तहत की गई थी। क्या ये सही हैं दोनों? क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकें बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट है, दोनों के दोनों, सी है इसका आंसर। देखिए, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकें वित्तीय संस्थान हैं जो कृषि और अन्य ग्रामीण क्षेत्रों के लिए पर्याप्त ऋण सुनिश्चित करते हैं और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना 26 सितंबर 1975 को प्रख्यापित अध्यादेश और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के प्रावधानों के तहत वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में की गई थी। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। हाल ही में राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड ने निम्नलिखित में से किस राज्य को दस हज़ार तीन सौ बहत्तर दशमलव आठ छः करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता दी? किसको दी है? दस हज़ार तीन सौ बहत्तर दशमलव आठ छः करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता दी है बिहार को नाबार्ड ने। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के दौरान पुनर्वित्त, प्रत्यक्ष वित्त अनुदान सहायता के रूप में बिहार में दस हज़ार तीन सौ बहत्तर दशमलव आठ छः करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके इन सभी टेस्ट का फुल टेस्ट पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। बाकी सब्सक्राइब रखिएगा Civil Services Study चैनल को।
क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। वायु शक्ति 2024 अभ्यास निम्नलिखित में से किस राज्य में आयोजित किया गया? वायु शक्ति 2024 अभ्यास आयोजित हुआ है राजस्थान में, राजस्थान के जैसलमेर में। वायु शक्ति 2024 अभ्यास राजस्थान के जैसलमेर के निकट Pokhran air to ground range में आयोजित किया गया। पांचवा प्रश्न है, वर्ष 2024 से पहले गंगा शक्ति अभ्यास गगन शक्ति अभ्यास किस वर्ष आयोजित किया गया था? 2015 में, 18 में, 20 में, 22 में। वर्ष 2024 से पहले गगन शक्ति अभ्यास आयोजित किया गया था वर्ष 2018 में। बी है इसका आंसर। वर्ष 2024 से पूर्व गगन शक्ति अभ्यास का आयोजन वर्ष 2018 में किया गया था, जब भारतीय वायुसेना ने दो चरणों के हवाई युद्धाभ्यास के दौरान 11,000 से अधिक उड़ानें भरी, जिसमें बल की तैनात परिसंपत्तियों का संकेंद्रण 48 घंटे से भी कम समय में पश्चिम क्षेत्र से पूर्वी मोर्चे तक पहुँच गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। खान एवं खनिज विकास एवं विनियमन अधिनियम किस वर्ष अधिनियमित किया गया था? प्रश्नों की संख्या बहुत ज़्यादा है यूपीपीसीएस में, 150 प्रश्न पूछे जाते हैं जीएस में, और आरओ एआरओ में भी 140 प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इस तरह के बहुत प्रश्न एग्जाम्स में मिलते हैं। खान एवं खनिज विकास विनियमन अधिनियम अधिनियमित किया गया था वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन का है ये, ये है इसका आंसर। तो खान एवं खनिज विकास एवं विनियमन अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में अधिनियमित किया गया था। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद निर्वाचन आयोग को संसद और राज्य विधानमंडलों के स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनावों की निगरानी व संचालन करने की शक्ति का प्रावधान करता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का प्रावधान है अनुच्छेद 324 में और यही प्रावधान करता है, तो बी है इसका आंसर 324। यह निर्वाचन आयोग को संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत दिए गए जनादेश को ध्यान में रखते हुए मदद करता है, जो उसे संसद और राज्य विधानमंडलों के लिए स्वतंत्र तथा निष्पक्ष चुनावों की निगरानी तथा संचालन करने की शक्ति देता है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। लोकसभा चुनाव के सात चरणों में से उत्तराखंड में किस चरण में मतदान हुआ? देखिए, जो लोकसभा चुनाव चल रहे हैं जिनकी शुरुआत हुई थी 19 अप्रैल से और ये चलेंगे 1 जून तक, ठीक है। सात चरणों में, कितने चरणों में? सात चरणों में याद रखिएगा। और उत्तराखंड जो है उसमें पहले चरण में ही मतदान हो गया, तो ए है इसका आंसर। तो 19 अप्रैल को प्रथम चरण, ठीक है, 19 अप्रैल के बाद 26 अप्रैल को द्वितीय चरण, 26 अप्रैल के बाद 7 मई तृतीय चरण, 7 मई के बाद 13 मई चतुर्थ चरण, 13 मई के बाद 20 मई पांचवा चरण और 25 मई यानी परसों आने वाला छठा चरण होगा और सातवां चरण होगा 1 जून को, ठीक है, और रिजल्ट आएगा 4 जून को।
तो उत्तराखंड में 19 अप्रैल 2024 को सात चरण के लोकसभा चुनाव के पहले चरण में मतदान हुआ। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम की स्थापना किस वर्ष की गई थी? विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम यह है वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे का, ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में अधिनियमित किया गया। दसवां प्रश्न है, भारतीय न्याय संहिता विधेयक 2023 ने निम्नलिखित में से किस अधिनियम को प्रतिस्थापित किया? दंड प्रक्रिया संहिता को नहीं किया है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम को नहीं किया है, भारतीय दंड संहिता 1860 को किया है। ए है इसका आंसर। देखिए, भारतीय न्याय संहिता विधेयक वर्ष 2023 केंद्र सरकार द्वारा पुराने भारतीय दंड संहिता 1860 यानी आईपीसी को बदलने के लिए पेश किया गया था। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार के नोडल तकनीकी विश्वविद्यालय ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई और क्लाउड कंप्यूटिंग प्रशिक्षण के लिए प्रौद्योगिकी प्रमुख इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स कॉरपोरेशन के साथ समझौता किया है? किसने किया है ये? इसका आंसर है option number B, Uttar Pradesh. ठीक है, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई है। तो उत्तर प्रदेश नोडल तकनीकी विश्वविद्यालय ने भविष्य के कार्यबल को आधुनिक उद्योग 4.0 संकल्पना के साथ संरक्षित संरेखित करने की दिशा में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई और क्लाउड कंप्यूटिंग प्रशिक्षण के लिए प्रौद्योगिकी प्रमुख इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स कॉरपोरेशन के साथ समझौता किया। यूपी का नाम याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। अबुल अब्दुल कलाम तकनीकी विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? अब्दुल कलाम तकनीकी विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश में ही है ये, ये है इसका आंसर। अब्दुल कलाम तकनीकी विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश में स्थित है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत का चौथा सबसे बड़ा स्टार्टअप पारिस्थितिक तंत्र है? भारत का चौथा सबसे बड़ा स्टार्टअप पारिस्थितिक तंत्र उत्तर प्रदेश में ही है, बी है इसका आंसर। तो पूछा जाए उत्तर प्रदेश में भारत का कौन से, कौन सा भारत का कौन सा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम है, पारिस्थितिक तंत्र है, तो चौथे नंबर का है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण की स्थापना किस वर्ष की गई थी? जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया नई दिल्ली में है क्या? नहीं, नई दिल्ली में नहीं है, वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, पुरातत्व सर्वेक्षण। ये है भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण, इस ये है कलकत्ता में, पश्चिम बंगाल के कलकत्ता में, बहुत पुराना है ये, अंग्रेजों के ज़माने का, अठारह सौ इक्यावन में इसकी स्थापना हुई थी। ये है इसका आंसर।
भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी geological survey of India Bharat सरकार के खान मंत्रालय के अधीन कार्यरत एक संगठन है। इसकी स्थापना अठारह सौ इक्यावन में की गई थी और इसका कार्य भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण और अध्ययन करना है और ये इस तरह के दुनिया के सबसे पुराने संगठनों में से एक है। मुख्यालय हेडक्वार्टर है इसका पश्चिम बंगाल के कोलकाता में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मेघालय में नहीं है, हिमाचल प्रदेश में नहीं है, सिक्किम में नहीं है, गंगोत्री है उत्तराखंड में। गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान को वर्ष अठारह सौ नवासी में स्थापित किया गया था और ये उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में भागीरथी नदी के ऊपरी जलग्रहण क्षेत्र में स्थित है। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ की स्थापना किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ सैंतीस में। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ वह संगठन है जो भारत में एसोसिएशन फुटबॉल के खेल का प्रबंधन करता है। इसकी स्थापना हुई थी वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। समग्र शिक्षा योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? समग्र शिक्षा योजना है वर्ष 2018 की। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो समग्र शिक्षा योजना वर्ष 2018 में शिक्षा मंत्रालय द्वारा शुरू की गई थी। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। हिम तेंदुआ यानी स्नो लेपर्ड को आईयूसीएन की रेड लिस्ट में किस श्रेणी में सूचीबद्ध किया गया है? चाहे स्नो लेपर्ड हो या क्लाउडेड लेपर्ड, दोनों के दोनों वुलनरेबल हैं यानी सुभेद हैं ये। तो बी है इसका आंसर। हिम तेंदुआ यानी स्नो लेपर्ड आईयूसीएन की रेड लिस्ट में सुभेद यानी वुलनरेबल के रूप में सूचीबद्ध है। अनुमान है कि हिम तेंदुए की वैश्विक आबादी दस हज़ार से कम है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। और हिम तेंदुओं की वैश्विक राजधानी किसको कहा जाता है? हेमिस नेशनल पार्क भारत के लद्दाख में स्थित है। ठीक है, हेमिस नेशनल पार्क लद्दाख का हिम तेंदुओं की वैश्विक राजधानी कहा जाता है उसको। राज्यों के अधिकतम से न्यूनतम साक्षरता अनुसार सही क्रम को इंगित कीजिए। भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार जनगणना के आंकड़े वही हैं 2011। ठीक है, सरकार ने तो नई जनगणना कराई नहीं, तो प्रश्न अगर एग्जाम्स में बनेंगे तो पुरानी वाली जनगणना से ही बनेंगे। देखिए केरल में सबसे ज़्यादा है, इसमें अधिकतम से न्यूनतम जाना है। केरल के बाद है मिजोरम में, ठीक है, केरल के बाद है मिजोरम में, तो ए होगा या डी होगा। केरल में सबसे ज़्यादा और उसके बाद है मिजोरम, मिजोरम के बाद है गोवा तीसरे नंबर पर और चौथे पर है त्रिपुरा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल क्लोज था ए और डी।
तो डी है इसका आंसर, सबसे ज़्यादा केरल में, केरल के बाद मिजोरम, गोवा और त्रिपुरा। केरल भारत का एकमात्र राज्य है जिसकी साक्षरता दर सौ प्रतिशत है। केरल के बाद मिजोरम, उसके बाद गोवा, गोवा के बाद त्रिपुरा, त्रिपुरा के बाद हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र और सिक्किम। ठीक है, तो विकल्प डी सही हो जाएगा। और भारत में सबसे कम साक्षरता दर पूछ रहे वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार, तो बिहार राज्य। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए। निम्नलिखित में से भारत के किस बंदरगाह को अरब सागर की रानी के नाम से भी जाना जाता है? मुंबई, कोची, मरमगांव, कोलकाता। अरब सागर की रानी के नाम से जाना जाता है कोची बंदरगाह, केरल का। कोची बंदरगाह को अरब सागर की रानी के रूप में जाना जाता है क्योंकि यह चौदहवीं शताब्दी से भारत के पश्चिमी तट पर प्रजातियों का एक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र था। 1503 में इस पर पुर्तगाली साम्राज्य द्वारा कब्जा किया गया। कोची औपनिवेशिक भारत में यूरोपीय उपनिवेशों में से पहला था। ठीक है, और जाने कोची के बारे में तो केरल के एर्नाकुलम जिले का हिस्सा है कोची। कोची औपनिवेशिक भारत में यूरोपीय उपनिवेशों में से पहला था। 1530 तक पुर्तगालियों की मुख्य सीट बनी रही कोची, और इसे केरल की न्यायिक राजधानी कहा जाता है कोची को, क्योंकि केरल का उच्च न्यायालय यहीं स्थित है, यानी केरल हाई कोर्ट। तो ट्वेंटी प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस एक से दो बार कर लीजिएगा। धन्यवाद, हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा।